इस बार बारिश के कम होने के कारण हमीरपुर जिला प्रशासन ने कमर कस ली है और गर्मियों के दिनों में किसी भी आपदा से निपटने के लिए तैयारियाँ की जा रही हैं। इसी कड़ी में उपायुक्त राकेश प्रजापति ने हमीरपुर जिला में जल जनित रोगों से बचाव के लिए और आम जनमानस को जागरूक करने के उद्देश्य से स्वास्थ्य विभाग को विशेष अभियान शुरू करने के दिशा निर्देश दे दिए हैं।
सरकार की तरफ से एक आदेश आया हुआ है कि चूँकि आप जानते हैं himachal pradesh में बारिश थोड़ी कम हो रही है, तो उसके मद्देनज़र जो हमारी तैयारी है ड्रॉट को वो करने के लिए, लड़ाई उनसे फाइट करने के लिए, तो उसमें आज जो फैसला लिया गया है कि जो हमारे आईपीएच की स्कीम्स हैं लगभग 169 है टोटल जो फंक्शनल है इस वक्त, अभी तक कहीं पे भी नॉन फंक्शनल रिपोर्ट है नहीं। पहले तो हमारी कोशिश ये रहेगी कि ये स्कीम्स चलती रहें। इन स्कीम्स पे चलने के अलावा हमारी कोशिश ये है कि जहाँ पे भी अगर पानी की ऐसी आवश्यकता पड़ जाती है जहाँ पे पानी उपलब्ध नहीं है तो टैंकर्स के माध्यम से पानी उपलब्ध कराया जाएगा।
उपायुक्त ने कहा है कि आईपीएच विभाग के अधिकारियों को निर्देश दिए गए हैं कि पेयजल की गुणवत्ता का विशेष ध्यान रखा जाए। इसके साथ ही पेयजल का भंडार किए हुए टैंकों में पानी के सैंपल नियमित तौर पर लिए जाएँ। पारंपरिक पेयजल स्रोतों की भी समय समय पर जाँच की जाए ताकि जलजनित रोगों पर पूर्णतया अंकुश लगाया जा सके।
जॉन्डिस की शिकायत आने की उम्मीद है तो हमने आईपीएच विभाग को भी आदेश दिया है कि आप अपने जितने भी टैंक्स हैं उनकी सफाई करें, क्लोरिनेशन करें और साथ ही साथ आम जनता को हमने स्कूलों को और हमारी आंगनबाड़ी को सीएमओ के माध्यम से भी और सभी ऑफिसर जिनकी जो मीटिंग में उपस्थित है उनके माध्यम से आदेश दिया गया है कि हर जगह ये मैसेज फैलाया जाए कि लोग पानी को बॉयल करके ही पिएँ ताकि जो बीमारियाँ हो सकती हैं उनसे बचा जा सके।
गौरतलब है कि himachal pradesh सरकार ने इस बार समय रहते ही सूखे और पेयजल किल्लत से निपटने के लिए फरमान जारी कर दिए हैं, जिसके चलते प्रशासन ने भी अपने स्तर पर बैठकों का आयोजन कर तैयारियाँ शुरू कर दी हैं ताकि समय रहते ही बचाव की स्थिति कायम रह सके। Bureau report, k channel, hamirpur.